जेवेम सर, जेवेम सर, हमारे साथ में आज मादोराव सरकुंडे जो की कट्तर अमबटकरेट कहे जाते हैं और जुनोंने आदिवाशी दर्शन पे और अमबटकर वादी जो समाजवादी चिंतन है उस पे गायरा चिंतन और मनन करके एक लाइन जो है उन्होंने समाज के विक जंगल जमीन का नारा लगाते हैं और जल जंगल जमीन उनकी एक त्रही थी विकास की पहले कई साल और कहीं यूग में थी लेकिन स्वातंत्र प्राप्ति के बार जब हमने पार्लामेंटरी डेमाकरासी शुकृत किये एक्सेप्ट किये बरावर उसके बाद जल जंगल जमी कि अटोमेंटरी के लिए उस सरकार के कभजे में तो जल पूरा नदी है बड़ी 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 नर्मदा है कोई तलाब है उतना तो हम काभीज नहीं कर सकते हैं लेकिन हम जहां बैठे वहां पर बहुत खनीज है तो सरकार कोन सा भी हो कांग्रेस हो भी जेपी वाला वहां पर रस्ता बनाना है महामारक बनाना है प्रकल्प बनाना है कारखाने बनाने है खनीज निकलना है तो जमीन तो ले लेगी लेकिन आमने मां में करनी चाहिए कि इसके बदले हमारे लोग वहां पर जो कारखाना होगा जो कुछ प्रकल्प उसमें हमारे लड़के नवक प्राकिदेशों में ऐसा होता है हां होता है उदर इसको अमेरिका में आमेजान में वडानी जग करके जमात कि तो कमपनी वालों नो ती यह लगाया था कि उसको नाट्रोजन को बांग दालों तो नहीं कि इसको पड़ाई दो शिक्षन दो उसको कर दो खड़े कर रहे हूं उसमें से रिंग और के रिंग से समाथ मुष्ट होता है तो आधिवासी यह पांग करनी चाहिए लेकिन आज जो विकास के नाम पे लगबग दो अधिवासियों का विश्टापन हुआ है और विश्टापन को आधिवासी जेल रहा है और दुसरी तरफ सवीधान में भी पाच्विस अनुसुची हो चट्वी अनुसुची हो इसमें आधिवासी को हकादिकार भी बाहसा अम्बेड करने दिये हुए लेकिन फिर भी यह सह तरह से नहीं हुआ हुआ है उनको सही जगों पर नहीं पिठाए तो इसके क्या हुआ है मोटलब उनको बागी लोग अगात हो जाता है राधिवासी को दूस्ता सपर रूप मेरे काव में दोवर कुछ प्राजेक्ट हो है और मैं रिश्टापन लेकिन उसमें जो कंप्रिश सब्सक्राइब तो मद्यभारत ने और उसके परें और गुजरात राजस्तान में इस प्लेश्मेंट हो रहा है बिल्कुल बंजर जमीन मिली हुए है मैंने भी वहां पर देखा है उसी तरह से आमने देखा कि परतिया बाबा जो कि स्टैची आप युनिटी कहा जाता है मैं उसे स्टैची आप डिस्ट्राइशन में खाऊंगा मैं क्योंकि आदिवासियों का एक्स्प्लाइटिशन करके वहां पे यह जो है यह तूरिजम के नाम पे जो है सर्दार पटेल का जो वहां पे उन्होंने पड़ी मूर्ती स्टापित की और इसकी वज़ा से कापी लोगो कि अधिवासी का इसके बहुत कारण हो सकते हैं एक तो निटर ने तरफ करेंगे इस सब प्रशन अड्रेस करेंगा इस सब प्रॉब्लम आड्रेस करेंगा कि अधिवास के बुष्ट शिलागे में में स्टेक में लड़ते हैं वेकाल के अधिवासी का प्रॉब्लम आड्रेस में रहता है तो यह इसका इस सर्कार पूरी तरफ से आइडा लेता है कि अधिवासी के लाइन याद आ रही है कि यह आधिवासी है वहीं पर बांद है जिते आधिवासी पर बांद है सिर्कार्इद केड़mi खांद यात न फंखाल जीकिते आधिवासी प्राप अध्याश पर सकट प्रत्यक्तर हैं अब इंपूर्म पर संख्लक्त यह सई पगड़ा वह उसके एक हजार कारे करता हो के साथ वाग है उनकी मांग नहीं थी फिर भी उनको हिंदु बनाया का वैस्टुपंधी बनाया हुआ अधिवसी मानने था पिसे हिंदु नहीं नहीं कर पच्चिस वा कलम है उनके देवी दोता अलग है उनकी सांस्कुतिक पहचान अलग है वह अधिवसी नहीं यह कोई भी लेकिन उनको आज लाहीं जा रहा है बाद में हमारा जो कुम्ब मेला होता है वहां पे आदिवाशी को लेके जा रहे हैं तो श्रीराम लल्ला का मंदिर दिखाने को आदिवाशी हमारे शेत्र से लेके गए आरिष्टत वाले तो इसके बारे में आप क्या को भारत में मालूम नहीं लोगों को 25 साल पहले आदिवाशी हिंदू नहीं यह नारा महिने लगाया और 25,000 पोस्टर निकाले थे यह अदमान और विदर्गों में और मराठवड़ा में लगाया थे बड़े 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 पोस्टर तो आदिवाशी लोग मुझे मुझे लगा के घर फेक थे तो आभी आभी वो सुप्रीवोड ने दिया अधिवाशी हिंदू नहीं कि आरे से पहले आधिवाशी और हिंदू तो आभी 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 आया वह ड़ाई अधिया है बाद को इतियास लिखना और पढ़ना वालू में वह कथा ही बता देते बना और एक बार्त जैन में हमेशा उट्टी है कि यहां का जो दलित पैंथर है वो ब्लैक पैंथर से प्रेरना लेके बना मालकम एक्स हो मार्टन लिूथर किंग हो उनका जो संगर्श था वो संगर्श को देख कर उसको समझ कर यहाँ पे राजा ढाले जी हो नाम दो लसाड जी हो यह नोंने जो ब्लैक पैंथर चलाया और अपना विकाद भी कर लिया उन्होंने अपी हद तक त हमारे बिट में ब्लैक पैंथर क्यों ने जाए भाषन में बता हूंगा अर्वी बता दो कि नूटन हुए है ब्लैक पैंथर का जनक था जनक नूटन हुए है उसके पास मालकम एक्स आया भूप अम सारे दुलोग उनके साथ है और इधर राजा ढाले नामदेव दसार और यह जवी पवाद यह इन लोगों मिलके वह दलीद पैन कर गिया और गाव में जो अत्याचार होते थे और यह जाती वाद होता था इसके तूप तूप तूपते थे वह संदर्शे करते थे क्या मानुमें अगर तुमको यह एक अवस्ता से दूसरे अवस्ता में जाना है यह तुमको इसाने तुमको माईगरेट करना है कर नोansen अच्छे आउस्टा तो यह यह आधी वाशी के पास कोई यह लोग यह अधिवाश्यूर्पे देखेट एंगर्शे किया लेकिन उनके क्षत्र में आप यह अंध्रे जोने हस्ताश्य किया इसलिए वह नहीं संगर्शे कि विर्शा मुंडा ने गुजराद में जाके संगर्शे नहीं किया आपने एरिया में जब कोई दिक्कत आती है वही समय हमारे क्रांटी उरो ने संगर्शे किया और वो संगर्शे किसे कोई थोड़ी एडलाजी उबर के आ गई निकल के आ गई लेकिन वह भी कालबाई है लेकिन यहां पे संगर्शे किया दोन लोगों नहीं तो बाबा साहिब पूरे भारत में संगर्शे भंगाम में किया तो महाराथ में भी किया तक्षिन में भी किया गुजरात में इसको संगर्शे और उसके पीछे यह काईडाला जोती है क्योंकि यह इस देश में केवल हिंदू धर्म नहीं है हिंदू धर्म पॉलिटिक्स भी है एकनामी भी है एजूगेशन भी है सोशलाजी यह सभी यह परतिया लेकर चलता है दुलर और जब जब आता है समय तो वह एक एक काड भीकता है कि एकनामी में सरकार को राम मंदिर को लिए पाषी देना चाहिए यह किसके हैं हमारे टाक्स के पाषी है पाषी पाषी तो यह रिविजन एकनामी में करपट हो जब दंगा फसाद करता है तो सोशल मुमेंट में अर्व करपट हो जाए अईसा आदिवाशी को एडालाजी में एडालाजी करें रेलीवे की इंजिन के लेता है ले जाता है उसी तरह लेकिन एक सिमित तोर पर हम देखेंगे तो धर्तियावा बिर्शा मुंडा ने जो संगर्श किया था उल्गुलान तो उनका भी जो संगर्श था वो सामाजिक सांसुरुतिक आर्थिक राजकी और धार्मिक था उन्होंने भी टेन कमांडमेंट दिये उन्होंने भी मूर्ति पूजा को नका रहा था और उसी तरह से उन्होंने जो एलान किया था कि जो दिक्कु है मतलब जो शोशक है जो उत्पिड़क है उनसे संगर्श करो और उन्होंने यह उनका जो संगर्श था यह सोशनमुक्त और भैमुक्त जो है वो व्यवस्ता और समता मुलक व्यावस्ता के लिए उनका ये संगर्श था और उन्होंने ये भी कहा था कि केवल अंग्रेज नहीं तो ये शेट जी बड़ जी जमिनदार सरम जामदार जो है इनके खिलाब भी उनका संगर्श था मतलब आइडियोलाजी तो थी ना इसके जो कि आदीम शामानता ये बात ये तो उन पे रहती है मंुलें कि सिर्फ सबसे ज्यादा बेसा मुलदा को मांता हूं कि विर्शा मुन्दा ने जो जो चोट से जीवन विनून जी आगैं यू आदी गोंदी हमारे अधिवाशी नहीं सिमझ रहे क्यूंकि उन्होंने पहले कुछ नहीं कर रहे हैं तो उन्होंने पता है कि क्रिश्चानेटी हमारी काम की नहीं छोड़ दोड़े क्योंकि जब कोई क्रिश्चानेटी हमारा समाजी कुद्धान और वह शीका और मुस्लीम मनिलेंडर उसके पास उसके बाद उन्होंने वह आनंद पांडे वैश्ण धर्म का उनके पास गेव वहाँ पे दिक्षा दी जानवान नत लगाया उनके बाद वहाँ पे देखा और उसने बताया कि यह हिंदू में हमारे काम के नहीं और उसने स्वेम का बिर्साइद पंतन का यह बुद्ध के लाइन का बिर्सा था कि उन्होंने बताया कि हिंदू तुमारा कल्यान नहीं करेंगे यह सेट शावकार दिक्कु के साथ है और एक क्रिशन भी नहीं करेंगे टोपी टोपी यह करेंगे उन्होंने बताना चाहिए टुहीं करके और दुसरी लेडी उन्होंने 400 पंदे का किताब लिकाहा है चरितर भी लिशा मुंदा था इतनी मंद्र घाता था वुष्भा आवतार बना लिया विर्शा मुंदा के दावा नहीं करता लेकिन सबसे ज़्यादा खीताब है विर्शा मुंदा की पर फिल्म निकलाता गांधी से पहिए गांधी चाहिए और उसकी स्क्रिप्प फिल्म कि उसका किताब है एक के सब्सक्राइब कर पताये सब्सक्राइब एक लेडियर सुनार और ये विशिएые बनाता है गांदी जी जब दक्षिन में गए थे और वहां के किसान उन्होंने देखे थे आधे कपड़े वहां से उन्होंने कपड़े अपने पंचा प्यांगे लेकिन गांधी जारखन में बार बार जाते थे है और वह जाके उनोंने रखकर बापा अनुहां के उन्होंने वहां आदिवासी सिवक संग निकाला उसका अारे Carbon से हृ जबशे मेंoine यह काम किया हो अदिवासी की लिए अर चिरुंकर वहां से निकला है जारी है और जारी रहेगा क्योंकि आज के तारिक में ज्यादा जरूरी है और हम कामयाप जरूर होंगे लड़ेंगे जितेंगे जैविम जैविर्सा जैजवार